नमस्कार दोस्तों आज हम देखेंगे शिफ्ट का कोई भी अल्टरेनेटिवस है या नहीं जी हाँ अलड़ी अवेरिबल है रश्या का है चाइना का है इंटिये का जो यूपी है इसे हम आसन अल्टरेनेटिव फोर सिफ्ट डवलप कर सकते हैं बस यूपी का जो टेकनोलोजी है रियल टेम पेमन सिस्टम ये जो टेकनोलोजी कंट्रीज को अड़ोप करना होगा अल्टी सिंगपूर के साथ यूपी बेस ट्रांसेशन हो चुका है सिंगपूर और थायलन के बीच पर रियल टेम पेमन कम्मिनिकेशन हो चुका है तो यह जो technology real-time payment system कोई भी adopt करता है तो definitely UPA को हमें Swift का alternative worldwide establish कर सकते हैं बस यह जो technology को दूसरे countries को adopt करना होगा अब देखते हैं चाइना और रुषिय का alternatives क्या है Crossboard payment के लिए चाइना और रुषिय का alternatives है पले दिखते हैं रुषिय का रुषिय का है SPF, System for Transfer of Financial Messages यह है इसका English का परिभाश्चा SPF mainly यह developed किया है रुषिय का ही Central Bank इसका headquarters से Moscow पर only 400 participants इसके अंदर आता है from 23 different countries तो SPF एक अच्छा option है रुषिय के लिए असना alternative for shift बस हर एक country को इसे जोड़ते जाए और shift का alternative को तरफ से इसे use करते रहें अब हम देखेंगे चाइना का क्या shift का alternative है चाइना का shift का alternative है CIPES Cross Border Interbank Payment System है चाइना का alternative for shift basically यह deal करता है यूवान पर जो Chinese का currency है उस पर deal करता है और यहाँ पर देखिए कितना countries इस पर जूड़ चुका है यह जो चाइना का CIPES है इसके अंडर RD 1280 Financial Institutions आ चुके है from 103 Countries 2021 का reference है उसके सबसे RD 103 Countries इसके अंडर आता है यह जो CIPES के अंडर पर अब देखिए 2021 पर 80 Trillion Transactions Financial Transactions प्रोसेस कर चुके है तो definitely shift के लिए एक बहुती तगड़ा competitor है CIPES मगर इसका एक ही प्रॉब्लम है यह deal करता है यूवान पर जो है Chinese Currency इसका advantage है और success rate क्यों इतना जादा है इस पर जो syntax का जो standards होता है और shift की हिसाब से होता है ताकि आप भी कोई भी shift का जो syntax यूज़ करता है उन सब financial institutions को यह जो CIPES का जो payment system है इसे भी यूज़ कर पाऊगे क्योंकि आप देखिए दोनों का syntax का जो standards से same है इसलिए CIPES को adopt करने के लिए हर एक financial institutions के लिए easy होगा चाहे shift का network और CIPES का network different हो मगर दोनों का syntax एक है अब भारत के लिए UP का जो technology है इसे अलग country के लिए different countries के लिए export करके इनका base पर UP का base पर global का जो payment system है इसे establish करना होगा उसके बाद है swift का alternative के तरब से UP को use किया जा सकता है बस हर एक country को UP का technology adopt करना होगा यहाँ पर देखिए swift का पहले क्या था दोस्तों swift का पहले एक ऐसा ही एक network था secure network नहीं था वो उसका नाम था TELEX TELEX पर error proofing इतना भातर नहीं था efficiency इतना भातर नहीं था इसके कारण इसे drop किया गया TELEX को drop किया गया और उसके बद्रे introduced किया गया 1973 पर shift इसका headquarters बल्चियम पर बल्चियम associate एक corporate society है shift यह basically financial communication और messages across the border हर एक country पर available किया जा सकता है using shift और इस पर RD associate है 11,000 financial institutions across 200 countries इस पर associate है shift पर associated है shift पर पर डे 40 million financial messages transact होता है इसका main headquarters है बल्चियम पर और एक main data center है Virginia यूएस पर तो दोस्तों इस उन देखा shift का alternatives रश्या का, चाइना का और इंडिया का क्या क्या हो सकता है अगर UP based एक cross port payment system चाहते है तो UP के चेट technology है हर एक country को adopt करना होगा जो countries चाहते हैं कि UP पर transit करे, उसे adopt करना होगा और इसका base पर एक global payment system create करे, उसके बाद ही हम transit कर सकते हैं, communicate कर सकते हैं financially across the border तो दोस्तों इस उन दिना ही वीडियो अच्छे लगए तो like करे शेयर करे अंडूस्म चैनल, ठैक जेहिंद, वंदे मातरम